नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर के विधानसभा चुनाव का शनिवार को औपचारिक ऐलान कर दिया गया है और इस ऐलान के साथ ही 5 राज्यों में चुनाव आचार संहिता भी लागू हो गई है। उत्तर प्रदेश विधानसभा का कार्यकाल 14 मई 2022 को पूरा हो रहा है। ऐसे में 14 मई से पहले हर हाल में विधानसभा और नई सरकार के गठन की प्रक्रिया पूरी होनी है। उत्तर प्रदेश में कुल 403 विधानसभा सीटें हैं और पिछला चुनाव फरवरी मार्च 2017 में हुआ था और बीजेपी की अगुवाई में एनडीए 325 सीटें जीतकर सत्ता में लौटी थी और योगी आदित्यनाथ 19 मार्च को 2017 को मुख्यमंत्री पद की उन्होंने शपथ ली थी। सीएम योगी बीजेपी के पहले नेता हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश में 5 साल का कार्यकाल पूरा किया है और पार्टी ने उन्हीं के चेहरे को आगे कर चुनाव लड़ने का जो है अभी तक प्रक्रिया की है। ऐसे में ये उनके लिए अग्नि परीक्षा होगी। बीजेपी अपना दल और निषाद पार्टी के साथ गठबंधन कर 2022 के यूपी चुनाव मतदान में उतरी है। इस दौरान सूबे में बीजेपी की सत्ता को बचाए रखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह समेत बीजेपी नेताओं ने पूरी ताकत झोंक दी है। तो वहीं सपा प्रमुख अखिलेश यादव सूबे में जातीय आधार वाले छोटे दलों के साथ मिलकर बीजेपी से दो दो हाथ करने के लिए उतर रहे हैं। सपा ने यूपी में आरएलडी, सुभासपा और प्रसपा, जनवादी पार्टी, महान दल समेत करीब एक दर्जन छोटे दलों के साथ गठबंधन किया है। और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में एक बड़ा उलटफेर होते हुए देखा है। बता दें आपको कि ये बड़ा उलटफेर बीजेपी के द्वारा हुआ है, जहां पर एक मेयर के पद पर कब्जा कर लिया गया। दरअसल बीजेपी की सरबजीत कौर चंडीगढ़ की मेयर बन गई हैं। निकाय चुनावों में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरने वाली आम आदमी पार्टी ने मेयर चुनाव में धांधली का आरोप लगाया है। चुनाव के बाद मेयर की कुर्सी के पीछे ही आम आदमी पार्टी के सभी पार्षद धरने पर बैठ गए। डीसी विनय प्रताप सिंह को मौके पर रोक लिया गया और ऐसे में नगर निगम के अंदर मार्शल बुलाए गए हैं। धक्का मुक्की जारी है और आपके पार्षद भी मेयर के बगल की कुर्सी पर बैठ गई हैं। बता दें कि चंडीगढ़ निकाय चुनाव के दौरान बीजेपी ने 12 सीटें जीती थी, जबकि आम आदमी पार्टी के खाते में 14 सीटें आई थी। कांग्रेस से निकाले जाने के बाद देवेंद्र सिंह बबला ने अपनी नवनिर्वाचित पार्षद पत्नी हरप्रीत कौर बबला के साथ भाजपा में शामिल हो चुके हैं। और इसी के साथ ही जबकि बीजेपी की सांसद किरण खेर को भी एक वोट डालने का अधिकार है। इस तरह से बीजेपी के पास 14 वोट हो गए थे। चंडीगढ़ नगर निगम में 35 सीटें हैं। निकाय चुनाव 24 दिसंबर को हुए थे, जिसमें कोई भी दल बहुमत पर आंकड़ा पार नहीं कर पाया था। लेकिन पहली ही बार आई आम आदमी पार्टी ने 14 सीटें जीतकर तहलका मचा दिया था, जबकि बीजेपी के 12, कांग्रेस के 8 पार्षद और अकाली दल के 1 पार्षद ने जीत दर्ज की थी।
तो वहीं उत्तराखंड में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अपने सभी सार्वजनिक कार्यक्रम स्थगित कर दिए हैं। शनिवार को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सोशल मीडिया पर यह जानकारी साझा की और लिखा कि कोविड-19 के बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर आज के सारे कार्यक्रम स्थगित कर रहा हूं। पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना संक्रमण के 1,41,000 मामले सामने आ चुके हैं। तो वहीं उत्तराखंड की बात करें तो राज्य में 814 नए मामले सामने आए हैं। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमितों का ग्राफ तेजी के साथ बढ़ रहा है। बीते 24 घंटे में 814 नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि 147 मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। सक्रिय मरीजों का आंकड़ा 2000 के पार हो गया है। पिछले 7 दिनों में संक्रमित मामलों में 7 गुना की बढ़ोतरी हुई और कुल संक्रमितों की संख्या आपको बता दें कि कुल 3,47,912 हो गई है। प्रदेश में तेजी के साथ बढ़ते कोरोना संक्रमण मामलों को देखते हुए शासन स्तर पर स्वास्थ्य सेवाओं की तैयारियों को लगातार उनकी निगरानी की जा रही है। साथ ही शुक्रवार को ही मुख्य सचिव डॉक्टर SS Sandhu ने कोरोना संक्रमण की रोकथाम और बचाव के लिए नोडल अधिकारियों के साथ एक बैठक की। उन्होंने निर्देश दिए कि संक्रमण से बचाव की तैयारियों में किसी तरह से ढील ना हो। ऐसे में PHC और CHC स्तर पर भी पर्याप्त मात्रा में दवाइयों और आवश्यक चिकित्सा उपकरण उपलब्ध कराए जाने की भी बात कही गई।